Dosto ish video me mai आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका Facebook अकाउंट Login nahi ho raha hai, Incorrect password का Problem आ रहा है, तो इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। आप एक मिनट में इस Problem को ठीक कर सकते हैं, मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। और हो सकता है आपका अकाउंट किसी और वजह से Login nahi ho raha होगा, जैसे कि invalid user name, incorrect password, older password, इस प्रकार से भी Problem आता है। तो अगर आप में ये Problem आ रहा है Incorrect password का या कोई और Problem आ रहा है जिसकी वजह से आपका अकाउंट Login nahi ho raha hai, तो उसको आप कैसे Fix करेंगे, चलिए मैं आपको लाइव करके दिखा देता हूँ। अभी देखिए मैंने ये स्क्रीनशॉट लेकर रखा है ताकि मैं आपको समझा सकूँ। मेरे साथ ये Problem हुआ, इसको मैंने ठीक भी किया है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने Facebook ऐप में आ जाना है और यहाँ पर देखिए मैंने अपना ईमेल आईडी डाल दिया, Password डाल दिया और यहाँ पर मैं जैसे ही Login पर क्लिक करूँगा तो यहाँ देखिए दिखा रहा है Wrong credentials, हो सकता है आप में Incorrect password का ऑप्शन आ रहा हो। तो ऐसे में आपको क्या करना है, यहाँ पहले आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट Password, यहाँ देखिए Login के नीचे फॉरगेट Password लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फॉरगेट Password पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से पेज आएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है फाइंड your account. और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, अगर आपका Facebook अकाउंट Login nahi ho raha hai तो आप उसी मोबाइल में Login करने की कोशिश कीजिए जिस मोबाइल में आपने Facebook अकाउंट क्रिएट किया था या जिस मोबाइल में आप Facebook अकाउंट ज़्यादातर यूज़ करते हैं। उसमें जब आप ट्राई करेंगे ना तो बहुत ही जल्द आपका Facebook अकाउंट Login हो जाएगा और बाद में आप वहाँ से Password देख सकते हैं या फिर password change कर सकते हैं। ओके, तो चलिए यहाँ पर आपको फाइंड your account वाले ऑप्शन पर आ जाना है और अब यहाँ पर आपको अपना अकाउंट पहले फाइंड करना है। तो यहाँ पर आप अपने अकाउंट का मोबाइल नंबर डाल दीजिए। अगर आपने मोबाइल नंबर नहीं ऐड किया था अपने Facebook में तो यहाँ देखिए कंटिन्यू के नीचे एक ऑप्शन दिखेगा सर्च बाय ईमेल इंस्टीड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपने Facebook अकाउंट का ईमेल आईडी डाल देना है। तो चलिए मैं ईमेल आईडी डाल देता हूँ। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका अकाउंट आ जाएगा जो आपने इस ईमेल आईडी से बनाया हुआ है। तो यही मेरा Facebook अकाउंट है जो Login nahi ho raha hai. ओके, तो जैसे आप अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डालेंगे तो वो अकाउंट आपके सामने आ जाएगा। अब इसको Login करना है, तो Login करने के लिए क्या करना है, यहाँ नीचे देखिए लिखा हुआ है ट्राई अनदर वे, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ट्राई अनदर वे पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको देखिए तीन चार ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ है गेट कोड और लिंक वाया व्हाट्सएप। अगर आपने अपने Facebook अकाउंट में मोबाइल नंबर ऐड किया है तो आप इस पर क्लिक करके रखिएगा और आपके मोबाइल नंबर या व्हाट्सएप पर एक ओटीपी आएगा और आप वो ओटीपी यहाँ पर डालिएगा, आगे मैं भी आपको बताऊंगा। अगर आपने ईमेल आईडी केवल डाला तो ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लीजिए और अगर आप चाहें तो यहाँ Facebook नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आपने मोबाइल नंबर नहीं डाला है तो आपको यहाँ ईमेल आईडी ही सिलेक्ट करना है। तो इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। तो मेरा सिम कार्ड दूसरे मोबाइल में लगा हुआ है और ओटीपी आ चुका है छियालीस जीरो तीन पैंसठ, छियालीस जीरो तीन पैंसठ। तो आप ओटीपी डाल दीजिएगा। अगर आपने ईमेल आईडी सेलेक्ट किया होगा तो आपके ईमेल आईडी पर ओटीपी आया होगा, तो ईमेल में जाकर आप ओटीपी देख लीजिए और ओटीपी डाल दीजिए। अब ओटीपी डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट अ न्यू Password. तो आपको क्या करना है, अपने Facebook अकाउंट का एक नया Password क्रिएट कर लेना है, क्योंकि हमारा अकाउंट Login नहीं हो रहा था, Password का दिक्कत आ रहा था। तो अब देखिए Facebook यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है क्रिएट न्यू Password, तो आप यहाँ पर एक नया Password बना लीजिए, आपको पुराने Password की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर मैं एक नया Password बना लेता हूँ। Password क्रिएट करने के बाद अब आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और यहाँ नीचे एक ऑप्शन है log out of other devices, उस पर आप क्लिक कर देंगे तो बाकी सभी मोबाइल से आपका Facebook अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर ये बोला सेव your login information, अगर आप अपना Login इन्फॉर्मेशन सेव करना चाहते हैं तो यहाँ सेव पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर हमारा Facebook अकाउंट सक्सेसफुली Login हो गया है और हमारा एक नया Password भी क्रिएट हो गया। अब आपने जो नया Password क्रिएट किया है उसको आप कहीं पर सेव करके रख लीजिएगा, वो आपके काम आएगा। तो आपको जहां पर भी Login करना होगा अब आप नया आईडी Password डालकर Login कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर आपको Incorrect password का Problem आ रहा है या फिर invalid user name, wrong credential, कोई भी Problem आ रहा है अपने Facebook में, तो आप उसको Fix कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।